Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for COMPETITIVE EXAMINATIONS at I am Piyush. तो जैसा कि आपको पता है, हम अपना 1300 प्लस common errors और उसके साथ में उनके जो भी रूल्स हैं, उन रूल्स के पीछे का क्या आपका लॉजिकल एक्सप्लेनेशन होता है, उन सारी की सारी चीज़ों को देख के चल रहे हैं। एंड इसके अलावा हम किसका यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर सेंटेंसेस को समझने के लिए पार्सिंग का यूज़ कर रहे हैं, जिसमें हम पूरे के पूरे सेंटेंस को ब्रेक करके देख रहे होंगे कि हमें कैसे चीज़ों को आराम से समझना है और हम उनको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। चलो भाई, आज का सेशन फिर फटाफट से शुरू करते हैं। आपका आज का डे नंबर ट्वेंटी है और इससे पहले अगर आपने डे नंबर नाइनटीन तक के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो वो जाके देख लेना, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल इस तरीके से करा रहा हूँ जैसे जैसे एक एक करके हम चीज़ों पे आगे बढ़ते हैं ना, तो वो आपका जैसे बेसिक कोई चीज़ है वो मैंने पहले समझा रखी है और उन्हीं चीज़ों को जोड़ते हुए मैं धीरे धीरे आगे बढ़ रहा हूँ। और इसके थ्रू हम क्या करेंगे, पूरे के पूरे इंग्लिश ग्रामर के सेक्शन को बहुत ही अच्छे तरीके से, लॉजिकल तरीके से हम समझ लेंगे थ्री सिक्सटी डिग्री से, ठीक है ना। तो बात समझ में आ पा रही है क्या मेरी? चलो अब देखो, अब ये जो आपके क्वेश्चन है सारे के सारे previous year questions जो कि एसएससी ऑलरेडी आपसे पूछ चुकी है, चाहे वो आपका सीजीएल टीयर वन का हो, टीयर टू का हो, और ये आपके सारे के सारे एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आपका कोई भी एग्जामिनेशन हो, चाहे वो आपका सीजीएल का प्री मेंस हो, C H S L, C P O, steno, या फिर इसके अलावा चाहे आपका वो सी डी एस का एग्जामिनेशन हो जाए, या फिर आपके जो बैंकिंग के आर आर बी वाले एग्जामिनेशन होते हैं उनमें आपका जो स्पॉट द एरर के क्वेश्चन आते हैं, वो सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं आपके जो भी रूल्स हो रहे होते हैं वहाँ पे, जो भी उसका मैं लॉजिकल एक्सप्लेनेशन दूंगा वो उसके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल आपके लिए प्रूव होगा, ठीक है ना। तो शुरू कर लेते हैं फटाफट से। और ये आपका वोकैब का स्पेशल कोर्स है, ये ऑलरेडी चैनल पे रन कर रहा है, आप जाके इसे देख सकते हो। एक बार आप क्या काम करना कि चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप देख लेना कि कई सारे कोर्सेज हैं, आप जाके चैनल की प्लेलिस्ट चेक कर लेना एक बार। आपके लिए जो भी आपको लगे, आप जिस भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपके लिए सारे के सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, ठीक है ना। और ये स्टैटिक जी का प्रीमियम कोर्स है, ये तो सबके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो इसे ज़रूर देख लेना, ठीक है ना। और इसके अलावा आपको सीजीएल के सारे के सारे सेट कराए जा चुके हैं, वो जाके आप देख लेना। एटीन सेट्स जो हैं, अगर आपका भी सी एच एस एल का एग्जामिनेशन है या फिर आपका सी पी ओ का आने वाला है या फिर आपका सी जी एल टीयर टू का ही होने वाला है, तो उसके लिए आप क्या करो, टीयर वन के मैथ और इंग्लिश के सारे के सारे क्वेश्चंस लगा लो। और बाकी आपका ये सीरीज़ तो चल ही रही है, और टीयर टू के लिए आपकी हॉट्स क्वेश्चन सीरीज़ भी आप जाके वो देख सकते हो। उसमें मैं आपको और भी कुछ नए क्वेश्चंस कराने वाला हूँ आने वाले डेज़ में, तो वो जाके आप ज़रूर आराम से देख सकते हो। इसके अलावा आपका S S C C H S L का मैथ्स का crash course है, वो तो चल ही रहा है, जिसमें कि मैं मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करा रहा हूँ और वहाँ से आने के पूरे पूरे चांसेस बनेंगे, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा आपका फुल डाउट डिस्कशन होता है, ये भी आपको अगर कोई दिक्कत पड़ती है तो आप टेलीग्राम पर भी हमें क्या कर सकते हो, टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हो, आप मुझे पर्सनली भी कर सकते हो। लेकिन अगर आपकी बहुत ज़्यादा एक्चुअली में स्टडी से रिलेटेड क्वेरी होती है तो ये आप मुझे पीएम करें, नहीं तो क्या कर सकते हो आप जाके वहाँ पे ग्रुप है, ग्रुप में आप अपना डाउट डिस्कशन कर सकते हो, ठीक है ना। चलो भाई, अब देखो आपका ये रहा डे ट्वेंटी और हमें आज क्वेश्चन नंबर एक्चुअली 295 से डिस्कस करना है, ठीक है ना। 295 तक मैंने आपको कल ही डिस्कस करा दिया है, तो बेसिकली आज हम किससे करेंगे, 296 से डिस्कस करते हैं, ठीक है ना।
295 तक मैंने आपको करा दिया है और ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 296। अब फटाफट से बताओ इस क्वेश्चन में क्या होगा। Neither of them is good, यानी कि जो सारे के सारे हैं ना वो अच्छे ही हैं, कोई भी उसमें बुरा नहीं है। Neither is good, neither of them is good, यानी कि आपके पास में दो चीज़ों का ऑप्शन है। और उसमें देखो, अब कभी भी आप एक बात समझना, यहाँ पर मैं आपको दो तीन चीज़ें बता देता हूँ क्योंकि नीदर ईदर के साथ में बहुत सारे बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। देखो आपके ना नीदर के तीन केस बनते हैं, पहला केस लिख देता हूँ, दूसरा केस और तीसरा केस। पहले केस में क्या होता है ना, आपके पास में दो चीज़ें हैं, आपने उनमें बोल दिया नीदर, नीदर ऑफ देम, ठीक है, ऐसे बोल दिया आपने दो चीज़ों में से नीदर ऑफ देम। तो इसमें जो सब्जेक्ट लगेगा ना वो आपकी नीदर के, आपकी जो हेल्पिंग वर्ब होगी वो नीदर के हिसाब से लगेगी, ये नहीं लगेगी। मतलब सब्जेक्ट यहाँ पे क्या बनेगा आपका, नीदर बनेगा। और आपको पता है नीदर का मतलब क्या होता है, आपके पास दो चीज़ें हैं, लेट से एक ये है एक ये है, इसमें से कोई भी नहीं, ना तो ये ना तो ये। इसका मतलब आपका जब दोनों को ही मैंने हटा दिया तो आपके पास क्या बचा, ज़ीरो बचा, नील बचा। तो इसके साथ हमें वर्ब क्या लगानी चाहिए भाई, आपके साथ जो वर्ब है वो आनी चाहिए सिंगुलर, ठीक है ना। तो इसके साथ में नीदर के साथ में कभी भी आपकी जो वर्ब आती है वो कौन सी आती है, सिंगुलर वर्ब आती है, प्लूरल वर्ब नहीं आती है। इतनी सी बात क्लियर हो गई। अब आपका दूसरा केस आता है कि मैंने यहाँ पर नीदर और नॉर का यूज़ कर लिया, ठीक है ना। नीदर, यहाँ पर मैंने कुछ लिख दिया, let's say neither my sister, neither my sister nor my brothers, nor my, अच्छा पहले मैं यहाँ पर दोनों सिंगुलर का ही यूज़ कर लेता हूँ, तीसरे केस में बताऊँगा आपको प्लूरल का यूज़ कैसे होता है। यहाँ पर मैंने लिख दिया neither my sister nor my brother, ठीक है, ये दोनों आपके किसमें सिंगुलर में है। तो इसके बाद में जो आपकी हेल्पिंग वर्ब आएगी ना वो बेसिकली किसके हिसाब से आएगी, आपकी सिंगुलर ही आएगी। कौन सी वर्ब आएगी यहाँ पर आपकी जो हेल्पिंग वर्ब बनेगी वो आपकी सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब बनेगी। अब इसे या तो आप ऐसे कह लो, अब ये दो चीज़ों से ना ये चीज़ समझी जा सकती है। एक बार मैं नीचे भी इसका जो सेकंड एग्जाम्पल है वो भी नोट कर देता हूँ। लेट्स से जो अपना सेकंड एग्जाम्पल है नीदर माई सिस्टर्स, ठीक है ना, neither my sisters nor my brothers. एक एक करके समझाता हूँ, पहले आप इसे ये कर लो, नीदर माई सिस्टर, ठीक है ना, आपका यहाँ पर एक सिस्टर है, यानी कि ये जो आपका है ये सिंगुलर में है। इसके बाद में नॉर माई ब्रदर्स, ये किसमें हो गया, प्लूरल में हो गया। अब इसके बाद में जो आपकी वर्ब आएगी वो पता है कैसी आएगी, वो वर्ब आपकी आएगी प्लूरल। अब पूछो क्यों भाई ऐसा क्यों हो गया। अब ये प्लूरल इसलिए आया हुआ है क्योंकि आपका यहाँ पर जो ब्रदर्स है ना, ये वाला सब्जेक्ट आपके बिल्कुल पास है हेल्पिंग वर्ब के, तो हेल्पिंग वर्ब के पास में यहाँ पर जो भी प्रेजेंट होता है उसकी के अकॉर्डिंग हमारी जो है हेल्पिंग वर्ब लग जाती है। तो नीदर ईदर के केस में हमेशा ध्यान रखना, याद रखना ये बात आप कि कभी भी आपकी जो हेल्पिंग वर्ब के पास में जो बनेगा ना सब्जेक्ट, वही हमारा उस, उसी के अकॉर्डिंग जो है हेल्पिंग वर्ब आएगी। अगर ये यहाँ पर प्लूरल है तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर प्लूरल आएगा, अगर यहाँ पर ये सिंगुलर है तो इसके हिसाब से ही सिंगुलर आएगा। ये किस केस में होता है, जब आपका नीदर के साथ में नॉर गिवन हो। लेकिन अगर आपका सीधा सीधा बोला जाए नीदर ऑफ देम या फिर नन ऑफ देम, ऐसा कुछ भी बोला जाता है तो उस केस में हम क्या लगाते हैं, सिंगुलर लगाते हैं, क्योंकि उस केस में आपका मतलब क्या हो गया, ज़ीरो का ज़ीरो हो गया, ज़ीरो बटे सन्नाटा, ठीक है ना, मतलब उनमें से कोई भी नहीं है। अब यहाँ पर neither my sister nor my brother में क्या हो गया ना, एक चॉइस आ जाती है हमारे पास, और उस चॉइस में हम क्या कर रहे होते हैं, जो वर्ब के पास होता है ना, अब इसका रीज़न क्या है बेसिकली कि जो वर्ब के पास में होता है बेसिकली हम उसे उठा रहे होते हैं। अगर मैं इसमें आपका एक निगलेक्ट करता हूँ तो आप सबसे पहले वाला जो सब्जेक्ट होता है वो निगलेक्ट हो जाता है और दूसरे वाले सब्जेक्ट को हम कहीं ना कहीं मान लेते हैं, तो उसकी वजह से जो वर्ब होती है ना, वो वर्ब आपकी इस तरीके से लगता है हमें कि ये जो उसके पास में सब्जेक्ट बन रहा है इसके हिसाब से वर्ब आ रही है, ठीक है ना। बात समझ में आई क्या, क्लियर हुआ, समझ में आ गया ना अच्छे से। तो फिलहाल यहाँ पर आप देख लो, यहाँ पर क्या होगा, नीदर ऑफ दैम, यहाँ पर तो आपका इज़ जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हुआ। अपनी यहाँ पर नो एरर हो जाएगा, अपना आंसर यहाँ पर क्या होगा, नो एरर होगा। लेकिन आप ये जो बाकी के मैंने दो पॉइंट समझाए हैं इनको भी नोट डाउन कर लेना, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बन रहे होते हैं, इसलिए मैंने अभी बता दिया। फिर मैं आपको धीरे धीरे और भी चीज़ें एक्सप्लेन करता जाऊँगा, ठीक है ना। इसको आप एक बार पॉज करके नोट कर लेना। अगले क्वेश्चन पर आता हूँ मैं, क्वेश्चन नंबर 297 देखते हैं। अब देखो ये रहा अपने सामने क्वेश्चन नंबर 297, बड़े ध्यान से देखेंगे। Due to me being a newcomer I was unable to get a new house, ठीक है ना। मेरे न्यू कमर होने की वजह से क्या हुआ कि मुझे अपना घर देखने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी हुई। अब देखना है यहाँ पर अपना ये जो ड्यू है, ड्यू की वजह से तो ये हो गया कि यहाँ पर आपके दो क्लॉज जो हैं वो ऐड हो रहे होंगे, ठीक है ना। ड्यू का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर मुझे पता चल गया कि इस सेंटेंस में आपके कितने होंगे, दो क्लॉज होंगे या फिर दो सेंटेंस होंगे या फिर दो टेंसेस होंगे, ठीक है ना। अब देखो ड्यू हो गया, इसके बाद में क्या आ गया अपना, ये टू हो गया। टू क्या होगा अपना, यहाँ पर प्रपोजिशन होगा, होगा कि नहीं होगा। अब अगर ये प्रपोजिशन आया है, अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर आपका बीइंग लिखा हुआ है और यहाँ पर आपका मी भी लिखा हुआ है, तो ये जो मी है ये आपका क्या होता है, कलर एक बार चेंज कर लेता हूँ जिससे कि आपको थोड़ा क्लियर हो जाए। मी क्या हो जाएगा आपका, मी हो जाएगा यहाँ पर आपका प्रोनाउन, ठीक है ना, मी आपका प्रोनाउन हो गया। और ये जो बीइंग है, ये बीइंग आपका क्या हो गया, जेरंड हो गया। अब मुझे एक बात बताओ, कभी भी जो जेरंड होता है वो किसकी तरीके से काम करता है, या तो नाउन की तरीके से या फिर एडजेक्टिव की तरीके से, ठीक है ना। अब आपको दिख रहा है कि जेरंड के बाद में ये जो है ना, ये आपका इसका नाउन तो नहीं है, इसके पहले आपका अ न्यू भी लग रखा है, इसका मतलब ये एडजेक्टिव तो यहाँ पर नहीं आएगा, क्योंकि ये जो इसके बाद में एक आर्टिकल आ गया ना, इसने बता दिया कि इसके बाद में जो नाउन आ रहा है वो इसकी, इसके लिए ये वो उसका एडजेक्टिव नहीं बन पाएगा, और ना ही बीइंग ये न्यू कमर को क्लासीफाई कर रहा है। इसका मतलब ये जेरंड एज एडजेक्टिव तो यूज़ हुआ नहीं है, मतलब एज अ नाउन यूज़ हुआ होगा, बोलो हाँ, ठीक है ना। तो अगर ये एज अ नाउन यूज़ हुआ है आपका, तो उसके साथ में प्रोनाउन का हम यूज़ कर ही नहीं सकते हैं। कभी भी आपका नाउन और प्रोनाउन एक साथ आते हैं क्या, नहीं आते हैं। इसका मतलब यहाँ पर मेरा जो मी लगा हुआ है ना, ये मी कहीं ना कहीं गलत है। तो मुझे बताओ अगर मैं यहाँ से मी हटाता हूँ तो मेरा क्या आना चाहिए। अब देखो अगर मैं यहाँ से मी हटाना चाहता हूँ ना, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, आपका मैं पॉजेसिव डाल देता हूँ। अगर मैं यहाँ पर पॉजेसिव प्रोनाउन डाल दूंगा तो उसका काम क्या करेगा ना, जो पॉजेसिव प्रोनाउन होता है वो आपका एज अ एडजेक्टिव काम कर रहा होता है। इसका काम क्या होता है, एज अ एडजेक्टिव होता है, basically as a possessive adjective ही काम कर रहा होता है, ठीक है ना। तो ये पॉजेसिव प्रोनाउन हो जाएगा आपका। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, ड्यू टू माई, क्या हो जाएगा अब यहाँ पर, due to my being a newcomer, यानी कि यहाँ पर जो टू है, टू प्रपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट क्या बन जाएगा आपका, बीइंग बन जाएगा, जो एज अ नाउन यूज हो रहा है क्योंकि ये जेरंड है। तो ये क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर बीइंग, बोलो फटाफट से, बीइंग हो जाएगा आपका इसका प्रपोजिशनल ऑब्जेक्ट, समझ गए क्या हो जाएगा, पीओ हो जाएगा। और ये माई क्या है, माई इस बीइंग को क्लासीफाई कर रहा है, इसके ऊपर पोजेशन दिखा रहा है, तो ये माई क्या हो जाएगा, पॉजेसिव एडजेक्टिव हो जाएगा, ठीक है ना। काम किस, काम क्या हो जाएगा बेसिकली इसका, पॉजेसिव एडजेक्टिव का काम हो जाएगा। बात समझ पा रहे हैं, इतनी सी बात क्लियर है। अब मैंने पूछा due to my being what, मैंने बीइंग से पूछा व्हाट। अब देखो आपको मैंने हमेशा बताया है कि जितनी भी ये जीरंड होते हैं, पास्ट पार्टिसिपल हो गया या फिर आपका लेट से इन्फिनिटिव हो गया, तो ये सारे के सारे बनते किससे हैं भाई, वर्ब से बनते हैं कि नहीं बनते हैं बोलो। आपके ये सारे जो हैं वो वर्ब से बनते हैं, और अगर वर्ब से बनते हैं तो इनमें कहीं ना कहीं खून तो वर्ब का है, और वर्ब क्या करता है, अपने साथ में एक ऑब्जेक्ट लेता है। तो कभी-कभी ये लोग भी क्या करते हैं ना, अपने साथ ऑब्जेक्ट ले लेते हैं। तो कभी भी आपका ऐसा दिख जाए तो उसमें बिल्कुल भी इसमें बता जाना डाउट में कि ये क्या हो गया, ये तो नाउन है और इसके साथ में ऑब्जेक्ट कैसे आ गया नाउन के साथ में, नाउन के साथ में तो हेल्पिंग वर्ब आनी चाहिए, है ना, क्योंकि नाउन क्या करता है, ऐसा सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट काम कर रहा होता है। लेकिन देखो ये जो अपना आ, ये इनको हम क्या बोलते हैं बेसिकली, सेमी वर्ब्स बोलते हैं, ठीक है ना। ये जो अपने सेमी वर्ब्स होते हैं ना, ये अपने साथ में ऑब्जेक्ट भी रख सकते हैं, क्योंकि अंदर जो इनके अंदर खून है वो किसका है, वर्ब का खून है, ठीक है ना। इतनी सी बात ध्यान रहेगी। अब देखो ये बीइंग से मैंने पूछा बीइंग what, तो उसने आंसर दे दिया बीइंग अ न्यू कमर। तो ये न्यू कमर क्या हो गया बेसिकली, इसका ऑब्जेक्ट बन गया, किसका, ऑब्जेक्ट ऑफ जीरंड बन गया। ये क्या बन गया, ऑब्जेक्ट ऑफ जीरंड बन गया। इतनी सी बात क्लियर है क्या, बात समझ में आ गई। तो अगर आपसे एरर पूछी जाए तो किसमें होगी भाई, फर्स्ट वाले सेक्शन में जो है अपनी एरर होगी। और अगर आपको अच्छे से चीज़ों को पहचानना आता है तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको चीज़ों को समझना है। ग्रामर क्या है, आपकी एक लैंग्वेज है, उसे ना आप लैंग्वेज की तरह ट्रीट करो। लैंग्वेज में आपका क्या क्या सही चीज़ें होती हैं, क्या गलत चीज़ें होती हैं, अगर आप ये पहचानना सीख गए तो बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल हो जाएगा। और आप हमेशा ना रीडिंग क्या करो, रीडिंग करना बिल्कुल मत छोड़ना। आपको कभी भी एरर्स हैं, चाहे आपको कुछ भी हो जाए, कॉम्प्रिहेंशन हो जाए, चाहे आपका मीनिंग्स हो जाए, वो सारी की सारी आपकी जब आप रीडिंग करोगे ना चीज़ों की, तभी वो आपको समझ में आ पाएंगी ज़्यादा अच्छे से, ठीक है ना। और रीडिंग का मतलब ये नहीं कि आप हमेशा एडिटोरियल ही पढ़ो। मैं कभी नहीं बोलूँगा कि आप अकेला एडिटोरियल पढ़ो, आप कोई भी नोवेल उठा के पढ़ सकते हो, लेकिन वही अच्छा नोवेल पढ़ना, ठीक है ना। उठा के कुछ भी मत पढ़ने लगना। नोवेल में जैसे कि आप चेतन भगत का पढ़ लो, जिनकी जैसे ग्रामर्स हैं, या फिर आप रॉबिन शर्मा का पढ़ लो, ठीक है ना, a monk who a monk who sold his Ferrari, है ना, या फिर आप द फाइव ए एम क्लब पढ़ लो। ये सारे अच्छे नॉवेल्स हैं, इनकी रीडिंग करो, इससे आपको सीखने को भी मिलेगा और इससे आपकी रीडिंग स्किल बहुत अच्छी हो जाएगी, ठीक है ना। खैर अब मैं ज़रा इन सारी चीज़ों को हटाता हूँ, फिर अगला जो इसके बाद जो सेंटेंस लिखा हुआ है उसको थोड़ा और दिखा देता हूँ कि ये है क्या। देखो अब यहाँ पर आई क्या हो जाएगा अपना, ये सब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है, वॉज क्या हो जाएगा, हेल्पिंग वर्ब हो जाएगी, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जो अनेबल है ना, ये अनेबल क्या होगा बताओ मुझे ज़रा फटाफट से। हाँ भाई, अनेबल कौन था, अनेबल मैं था ना, तो ये कहीं ना कहीं अनेबल क्या कर रहा है, आई के बारे में बता रहा है, और जो आपके नाउन को क्वालिफाई करता है वो क्या होता है, एडजेक्टिव होता है। और कभी भी आपका जब हेल्पिंग वर्ब के बाद एडजेक्टिव आ जाता है तो वो किसका काम करता है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम करता है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। बात को समझ पा रहे हो?
सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्यों गई, कहीं ना कहीं क्या कर रहा है, सब्जेक्ट के बारे में ही तो बता रहा है, आई के बारे में बता रहा है, अनेबल कौन है, आई है। तो ये क्या हो गया अपना सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गया। टू गेट क्या हो जाएगा यहाँ पर, इन्फिनेटिव हो जाएगा। अब टू गेट what, तो अ गुड हाउस, यहाँ पर आपका हाउस क्या हो जाएगा, इस इन्फिनेटिव का ऑब्जेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, ये क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट ऑफ इन्फिनेटिव, और ये गुड क्या हो जाएगा, इस हाउस को क्वालिफाई कर रहा है तो ये गुड हो जाएगा इसका एडजेक्टिव, यानी हाउस का एडजेक्टिव क्या हो गया भाई, गुड हो गया। क्लियर है, पूरा सेंटेंस समझ में आ गया। अब तो एरर किसमें थी, फर्स्ट वाले ऑप्शन में। फटाफट से अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, इसको हटाता हूँ, नोट कर लेना, ठीक है। अब देखो ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, इसमें बताओ क्या होगा एरर। तो अब अपने पास यहाँ पर दिया क्या हुआ है, the circulation of the Statesman is greater than that of any newspaper, यानी कि जो सर्कुलेशन है ना द स्टेट्समैन का, एक न्यूज़पेपर है आपका, कौन सा, द स्टेट्समैन. तो सबसे पहले तो देखते हैं यहाँ पर आपका जो सर्कुलेशन है वो यही आपका क्या बन जाएगा, सब्जेक्ट बन जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि ये जो आपका द स्टेट्समैन है ये क्या बनेगा, ये आपकी प्रपोजिशन है ऑफ, ठीक है ना, ऑफ क्या भाई प्रपोजिशन है, तो इसका जो स्टेट्समैन होगा ये इसका प्रपोजिशनल ऑब्जेक्ट बन जाएगा। क्या बन जाएगा, प्रपोजिशनल ऑब्जेक्ट बन जाएगा। क्लियर है इतनी सी बात। अब ये जो द सर्कुलेशन है, इस सर्कुलेशन की जो इसके हिसाब से वर्ब आनी चाहिए वो बनेगी अपनी इज़, ठीक है, इतनी सी बात क्लियर हो गई। अब इसके बाद में मैंने क्या बोला, is greater than, greater than क्या हो गया अपना कंपैरिजन हो गया, यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर ये कंपैरिजन हो गया, ठीक है ना। हम यहाँ क्या कर रहे हैं, द स्टेट्समैन न्यूज़पेपर का आपका सारे के सारे जितने भी न्यूज़पेपर्स हैं ना उनके साथ कंपैरिजन करा रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद में क्या है, दैट ऑफ। अब बात को समझना बड़े ही ध्यान से। आपके पास में लेट से यहाँ पर मैं यहाँ पर आपका एक सेट बना रहा हूँ, इस सेट के अंदर आपके सारे के सारे ये क्या है, न्यूज़पेपर्स हैं, ठीक है ना, ये सारे के सारे न्यूज़पेपर हैं। अब अगर मैं इनको बोलता हूँ, इनमें से कोई भी एक न्यूज़पेपर की बात करूँगा और मैंने क्या बोल दिया, एनी न्यूज़पेपर। अब इसकी न्यूज़ इन सारे के सारे न्यूज़पेपर्स के अंदर आपका द स्टेट्समैन न्यूज़पेपर भी रखा हुआ है। तो अगर मैं कंपैरिजन कर रहा हूँ द स्टेट्समैन का, तो वो क्या खुद के साथ में खुद का कंपैरिजन करेगा, नहीं करेगा, क्योंकि जो सर्कुलेशन है उसका बाकी के सारे के सारे जो बाकी के दूसरे न्यूज़पेपर्स हैं ना उनसे ज़्यादा अच्छा है। इसका मतलब जो इस वाले एनी में चीज़ आएगी ना उसमें से मैं जो आपका द स्टेट्समैन न्यूज़पेपर है उसको बाहर निकाल देता हूँ। मतलब अब ये जो बाकी के न्यूज़पेपर बचे ना इनको मैं कैसे डिनोट करूँगा, तो एनी अदर न्यूज़पेपर। क्या बोलूँगा मैं, एनी अदर न्यूज़पेपर, यानी कि इसके अलावा जो सारे के सारे न्यूज़पेपर हैं। अगर मैंने एनी न्यूज़पेपर बोल दिया ना तो इसका मतलब तो ये आपका कॉमन हो गया, इसमें आपका कंपैरिजन जो है स्टेट्समैन का स्टेट्समैन के साथ भी हो जाएगा। और कंपैरिजन खुद का क्या खुद के साथ कराते हैं क्या, बोलो फटाफट से, नहीं कराते हैं। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसमें आपको दिखाना पड़ेगा कि इसका जो सर्कुलेशन है वो बाकी के किसी भी न्यूज़पेपर से, तो that of any other newspaper, यानी कि आपका बाकी जो दूसरे न्यूज़पेपर है ना उनकी अपेक्षा में उन या फिर उनके कंपैरिजन में आपका स्टेट्समैन का सर्कुलेशन सबसे ज़्यादा है। क्लियर है, बात समझ में आ गई? तो अपनी एरर किसमें होगी, थर्ड वाले ऑप्शन में एरर हो जाएगी। बात समझ में आ गई ना अच्छे से? चलो क्वेश्चन नंबर 299 पर मूव ऑन करते हैं। आपका ये रहा क्वेश्चन नंबर 299। अब बताओ इसमें क्या आपकी एरर होगी, ठीक है ना।
तो देखो भाई अब क्या हो गया अपना इन द गार्डन. अब इन क्या होगा यहाँ पर प्रपोजिशन हो जाएगा, ठीक है ना, ये हो जाएगा प्रपोजिशन। इसका पीओ क्या बनेगा भाई, गार्डन बन जाएगा। गार्डन क्या बन जाएगा इस प्रपोजिशन का, प्रपोजिशनल ऑब्जेक्ट बनेगा कि नहीं बनेगा, बोलो हाँ, क्लियर है। अब यहाँ पर ये आ गई आपकी हेल्पिंग वर्ब। मुझे एक बात बताओ, आपकी जब वर्ब आ गई है तो इसका सब्जेक्ट कहाँ है, इसका सब्जेक्ट तो होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। अब इन द गार्डन तो इसका सब्जेक्ट नहीं बन पाएगा क्योंकि इन द गार्डन क्या हो गया, इन आपकी यहाँ पर प्रपोजिशन हुई और गार्डन तो इसका क्या बन गया, प्रपोजिशनल ऑब्जेक्ट बन गया है। तो इसका मतलब अगर मुझे यहाँ पर सब्जेक्ट रखना है तो मैं यहाँ पर क्या रख देता हूँ, यहाँ पर अगर मुझे इस प्लेस के बारे में बताना है ना तो मैं किसी भी प्लेस को इंडिकेट करने के लिए कौन से प्रोनाउन का यूज़ करता हूँ, तो देयर, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर, there were the most beautiful, there were the more beautiful flowers and silver bells, यानी कि वहाँ पर क्या है, जो गार्डन है ना, उस गार्डन में बहुत ज़्यादा सुंदर आपके फ्लावर्स और आपकी सिल्वर बेल्स थे, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, देयर आपका यहाँ पर सब्जेक्ट बन जाएगा और वर क्या हो जाएगा, वर यहाँ पर आपका वर्ब हो जाएगी, ठीक है ना। अच्छा, अब ये जो वर्ब है ना, ये वर्ब आपकी देयर के अकॉर्डिंग नहीं आ रही है, क्योंकि ये जो देयर है ना, ये देयर आपका बेसिकली एक स्यूडो सब्जेक्ट है। क्या है ये, स्यूडो सब्जेक्ट है, मतलब ये सब्जेक्ट की तरह दिखा तो रहा है लेकिन इसका काम ना सब्जेक्ट नहीं है। ये बेसिकली आपका जो वर्ब आ रही है ये इनकी वजह से आ रही है, जो हम यहाँ पर इंडिकेट करना चाहते हैं जिनको, जैसे द मोर ब्यूटीफुल फ्लावर्स, यानी कि ये जो आपकी वर्ब है ये ब्यूटीफुल फ्लावर्स और सिल्वर बेल्स को इंडिकेट करने के लिए आ रही है, ठीक है ना। किसकी वजह से आ रही है, आपके यहाँ पर जो फ्लावर्स हैं और सिल्वर बेल्स हैं, ना कि इस देयर सब्जेक्ट की वजह से, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आप ज़रा याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। क्लियर हुआ, समझ में आ गया। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। एरर किसमें हो जाएगी आपके सेकंड वाले ऑप्शन में एरर हो जाएगी। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 300 हमसे क्या बातें करना चाह रहा है देखते हैं। The poet describes about the spring season, ठीक है ना। तो पोएट क्या हो जाएगा अपना यहाँ पर सब्जेक्ट हो जाएगा, क्लियर है ना। इसके बाद में डिस्क्राइब्स क्या हो जाएगा, डिस्क्राइब्स हो जाएगी अपनी यहाँ पर मेन वर्ब है ना। अब ये मेन वर्ब हो गई। अब देखो जो भी आपका, आपको मैं यहाँ पर एक चीज़ समझाता हूँ। तो देखो यहाँ पर अपना डिस्क्राइब का मतलब क्या होता है, डिस्क्राइब, ठीक है। तो डिस्क्राइब का मतलब जो होता है ना वो होता है to explain, to explain about something, ठीक है ना। तो इसमें जो सेंस आ गया अपना, वो पूरा का पूरा सेंस यही होता है कि हम किसी भी चीज़ के बारे में क्या कर रहे हैं, कुछ एक्सप्लेन कर रहे हैं, ठीक है ना, या फिर हम उसे क्या कर रहे हैं, डिस्क्राइब कर रहे हैं। एक्सप्लेन कर दो या फिर आप यहाँ पर क्या बोल सकते हो, डिस्क्राइब भी बोल सकते हो। तो इसका मतलब होता है आपका डिस्क्राइब का बेसिकली इसका जो सेंस होता है ना वो पूरा का पूरा सेंस होता है टू एक्सप्लेन, या फिर आप डिस्क्राइब बोलते हो या फिर डिस्क्राइब के अंदर सेंस यही आ जाता है। तो आप इस तरीके से चीज़ों को समझ सकते हो, ठीक है ना। तो डिस्क्राइब के अंदर क्या मतलब आ गया, टू एक्सप्लेन अबाउट समथिंग, यानी कि हम किसी भी चीज़ के बारे में क्या कर रहे हैं, एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, ठीक है ना। क्लियर हुआ। तो अब देखो, अब अगर मैं यहाँ पर बोलना चाहूँ द पोएट डिस्क्राइब्स अबाउट, तो यहाँ पर अबाउट का सेंस तो अपने आप आ गया ना, टू एक्सप्लेन अबाउट समथिंग, ये तो पूरा का पूरा सेंस इसी में होता है। तो अगर मैं यहाँ पर फिर से लिख दूंगा अबाउट, लेट से अगर मैं इसका पूरा ऐसे लिखना चाहूँ, अगर मैं यहाँ पर डिस्क्राइब की मीनिंग लिख देता हूँ, अपना कभी भी मीनिंग लिख के देख लिया करो, आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे डिस्क्राइब के बारे में to say something, to say about to say about. अब इसके आगे मैं क्या लिख दूंगा, ये तो डिस्क्राइब की मीनिंग हो गई, और फिर मैं ये वाला अगर मैं अबाउट डाल देता हूँ तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, ये अबाउट अबाउट हो जाएगा, मतलब ये क्या हो गया आपका एग्जैगरेशन हो गया कि नहीं हो गया। तो मुझे ये वाला अबाउट क्या करना पड़ेगा, काटना पड़ेगा। इसका मतलब मैं यहाँ से क्या कर दूंगा, ये वाला जो अबाउट है यहाँ से ये हटा दूंगा, अपना क्या बन जाएगा फिर, the poet describes the spring season, यानी कि जो पोएट है वो स्प्रिंग सीजन को डिस्क्राइब करता है। एक बार इसकी पार्सिंग भी कर देते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ दूसरे कलर से एक बार, देखें ज़रा, वेट अ सेकंड। देखो यहाँ पर आपका the poet क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट बन जाएगा, डिस्क्राइब्स क्या बन जाएगा, यहाँ पर मेन वर्ब बन जाएगा, और ये the spring season क्या हो जाएगा आपका ऑब्जेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? ये तो आपका इजी सही है, बस हमें करना क्या है, अबाउट को हटा देना है। बस आपको छोटी छोटी मीनिंग पता होनी चाहिए किसके अंदर कौन सी मीनिंग आपकी ऑलरेडी होती है। क्लियर हुआ? अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं फटाफट से। अपना क्वेश्चन नंबर 301 देखते हैं। They agree to repair the damage freely of charge. ठीक है, अब बड़े ध्यान से समझना चीज़ों को। अपना फ्रीली जो है, एक होता है फ्रीली और एक होता है फ्री, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर जो फ्रीली होता है आपका, फ्रीली का मतलब होता है, लेट्स से अगर मैं इसमें बोलना चाहूँ, फ्री जो, फ्री जो होता है, फ्री का यूज़ होता है एज एडजेक्टिव, ठीक है ना। और फ्रीली का जहाँ पर हम यूज़ कर लेते हैं ना, वहाँ पर आपका सेंस आने लगता है एडवर्ब का, ठीक है ना। किसका यूज़ आने लगता है, एडवर्ब का आने लगता है। अब अगर मैं यहाँ पर करके देखता हूँ दे एग्रीड, यानी कि दे क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा, एग्रीड हो जाएगी इसकी मेन वर्ब, और टू रिपेयर क्या हो जाएगा, इन्फिनेटिव हो जाएगा, यानी ये क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर ऑब्जेक्ट बन रहा होगा, इन्फिनेटिव आपका एज ऑब्जेक्ट काम कर देगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद में मैंने पूछा टू रिपेयर what, तो ये इसका क्या बन जाएगा, इन्फिनेटिव का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। समझ में आता है ना, इन्फिनेटिव अपना ऑब्जेक्ट रख सकता है, क्यों, क्योंकि ये क्या है अपना सेमी वर्ब होता है। क्लियर है, तो ये क्या हो जाएगा आपका ऑब्जेक्ट ऑफ सेमी वर्ब हो जाएगा। किसका ऑब्जेक्ट हो जाएगा ये, सेमी वर्ब बोल दो, या फिर यहाँ पर आपकी सेमी वर्ब कौन सी है, इन्फिनेटिव है तो इन्फिनेटिव बोल दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद में है फ्रीली ऑफ चार्ज। अब देखो ये जो फ्रीली ऑफ चार्ज है ये क्या कर रहा है आपका, क्वालिफाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है, डैमेज जो रिपेयर, जो रिपेयर है वही तो आपका फ्रीली ऑफ चार्ज है। तो ये जो रिपेयर हो रहा है ना, टू रिपेयर, इसको क्वालिफाई कर रहा है। इन्फिनेटिव को जो क्वालिफाई करेगा वो क्या इस तरीके से काम करेगा आपका, एज एडजेक्टिव काम करेगा कि नहीं करेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका ये एज एडजेक्टिव होना चाहिए। इसका मतलब यहाँ पर हम किसका यूज़ कर लेंगे, फ्री का यूज़ कर लेंगे, ना कि फ्री का। क्लियर है, फ्री का यूज़ कर लेंगे ना कि फ्रीली का, ठीक है ना। तो यहाँ से हम फ्रीली हटा देते हैं, क्या किसका यूज़ कर लेते हैं, फ्री का यूज़ कर लेते हैं। क्लियर हुआ, बात समझ में आ गई क्या? चलो यहाँ पर अपनी एरर किसमें हो जाएगी, फोर्थ वाले ऑप्शन में एरर हो जाएगी। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 302 पे। फटाफट से बताओ इसमें आपको कहाँ पर एरर लग रही है, ठीक है ना। अब देखो अपना ये जो सेंटेंस है इसे मैं आपको पूरा समझाता हूँ। आपकी एरर तो यहाँ पर बड़ी छोटी सी है, लेकिन मैं आपको पूरा सेंटेंस एक बार समझाता हूँ। क्या लिखा हुआ है, when Darun heard the news that his father had been hospitalised. Wait a second, हाँ सॉरी, देखो when Darun heard the news, यानी कि जब दारुन ने क्या किया, न्यूज़ सुनी। अब देखो आपका यहाँ पर बेसिकली क्या चलता है, टाइमलाइन चल रही है। लेट्स से अपना क्या है, प्रेजेंट का टाइम है, ठीक है ना, और ये है उसके पास्ट का टाइम, और ये है उसके पास्ट का टाइम, और ये है उसके पास्ट से भी पहले। तो जो पास्ट से पहले होता है वो आपका क्या होता है, पास्ट परफेक्ट होता है। क्लियर है, पास्ट परफेक्ट का टाइम है। आपको मैंने टाइमलाइन समझा रखी है, दो तीन बार समझाया हुआ है अच्छे से, अब आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। अब देखो when Darun heard the news, जब दारुन ने न्यूज़ सुनी, ठीक है ना, तो पास्ट में उसने क्या किया, एक पॉइंट ऑफ टाइम है जब उसने न्यूज़ सुन ली है। अब न्यूज़ क्या सुनी है, पहले उसने न्यूज़ सुनी होगी, उसके बाद में क्या सुनी होगी कि उसके जो फादर हैं वो हॉस्पिटलाइज हो गए हैं। मतलब उसने पहले क्या हुआ, उसके उसके जो फादर हैं वो हॉस्पिटलाइज क्या हुए, पहले हुए, और ये उसने न्यूज़ क्या करी होगी, पहले सुनी होगी, ठीक है ना। क्लियर है इतनी सी बात। अब जब उसने न्यूज़ सुन ली है उसके बाद अब वो क्या करेगा, अपना जो रिजर्वेशन है, उसका जो ट्रिप है वो उसे कैंसिल कर देगा और अपने जो विलेज है वहाँ पर वापस जाएगा, ठीक है ना। तो इसके बाद में क्या होगा, आपका अगला पॉइंट ऑफ टाइम बनेगा, यानी जो उसका अगला पास्ट वाला काम होगा वो होगा कि वो अपना क्या करने वाला है, अपनी ट्रिप को कैंसिल करने वाला है और अपने गांव की तरफ वापस चला जाएगा, ठीक है ना। तो बात को समझ पा रहे हैं, यानी कि आपका कभी भी जब वैन का यूज़ कर लेते हैं आपको क्या होता है ना, रट्टे बैठा दिए जाते हैं कि वैन के साथ हम ये वाले टेंस का यूज़ करेंगे, वो वाले सेंटेंस का यूज़ करेंगे, है ना। तो इस चक्कर में पढ़ना ही नहीं है अपने को, बस टाइमलाइन ध्यान रखनी है, उसी तरीके से अपनी जो है चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। अब देखो when Darun heard the news that his father had been hospitalise, यानी कि फादर क्या हुए, उसने न्यूज़ जो सुनी है ना कि उसके फादर हॉस्पिटलाइज हुए हैं, वो उसने एक पास्ट के पॉइंट ऑफ टाइम से पहले हुई है, क्योंकि जो आपका बात हो रही है ना, ये देखो पहले सेंटेंस से हमें पता चल रहा है कि जो आपका टेंस है वो पास्ट में चलेगा, यानी कि उसने जब पॉइंट ऑफ टाइम है, जब उसने न्यूज़ सुनी हुई है वो पास्ट का टाइम है। इतनी सी बात यहाँ से क्लियर हुई। फिर मुझे पता चला कि पहले तो उसके फादर हॉस्पिटलाइज हुए हैं, उसके बाद में उसने क्या किया, अपना जो रिजर्व आपका उसकी जो ट्रिप है उसको उसने कैंसिल कर दिया और अपने गांव की तरफ वापस चला गया। तो पहला वाला टेंस अपना जो है परफेक्ट में हो जाएगा ये वाला, और जब उसने कैंसिल कराया तो ये अपना सिंपल पास्ट में जाएगा। तो बिल्कुल करेक्ट है, कोई दिक्कत यहाँ पर टेंस में तो मुझे देखने को नहीं मिल रही है। क्लियर हुआ, बात समझ में आ गई। अब मैं देखता हूँ जरा, मैंने अब गौर से देखा तो मुझे पता चला एंड रिटर्न बैक। अब जो रिटर्न होता है ना, उसका तो मतलब ही क्या होता है, रिटर्न का वापस जाना। रिटर्न का मतलब क्या होता है, अपने घर की तरफ या फिर आप जहाँ से भी आए हो, जो भी कर रहे हो, वहाँ पे आपका वापस चले जाना। लेट से मैं यहाँ पर अगर लिख दूँ इसकी मीनिंग, टू कम या गो बैक, टू कम या go back from one place to another, from one place to other. Clear है, क्या हो जाएगा, from one place to other. तो रिटर्न का जब मतलब ही हो गया कि आपको वापस जाना है या फिर जहाँ से आप आए हो जाना है, मतलब वहाँ पे आपका जो सेंस होता है ना वो बैक का सेंस ऑलरेडी रिटर्न में हो रहा होता है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर रिटर्न के साथ में बैक का यूज़ नहीं करेंगे। क्या करेंगे, रिटर्न के साथ हम बैक का यूज़ नहीं करेंगे, नहीं तो ये क्या हो जाएगा अपना, मैंने आपको पिछले सेंटेंस में भी बताया क्या हो जाता है, इस तरह की चीज़ें अपनी एग्रेशन हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं, एग्जेगरेशन, ठीक है ना। मतलब कि चीज़ों का क्या हो जाता है यहाँ पर आपका सुपर फ्लस हो जाता है। क्या हो जाता है, सुपर फ्लस हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से बैक को हटा देंगे और अपना रिटर्न जो है यहाँ पर ओनली बना रहने देते हैं, ये अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो एरर किसमें होगी, अपने फोर्थ ये क्या हो गया आपके, इन्होंने तीन फर्स्ट वाला ऑप्शन ये हो गया, सेकंड वाला ऑप्शन ये हो गया, थर्ड वाला ऑप्शन ये हो गया। अच्छा जी, तो अपना थर्ड वाले ऑप्शन में जो है एरर हो जाएगी, ठीक है ना, क्लियर हो गया। एक्चुअली में हुआ क्या इस बार आगे आगे लिख दिए गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अपना थर्ड वाले में एरर होगी। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 303 पे, ठीक है। चलो ये रहा आपका question number 303। The governing board comprises of several distinguished personalities. अब देखो आपका जो कंप्राइज होता है ना, क्या होता है आपका एक वर्ड कंप्राइज, इस कंप्राइज का मतलब क्या होता है, टू कंसिस्ट ऑफ। इसका मतलब ही होता है आपका टू कंसिस्ट ऑफ, मतलब कि इसके अंदर जो आपका सेंस होता है ना वो पूरे सेंस का आ जाता है कि उसके अंदर क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट है। लेट्स से अगर मैं बोलूँ इस सर्कल के अंदर कोई भी चीज़ अगर इसके अंदर आती है तो उसका मतलब है इट कंप्राइजेस। क्या हो जाएगा, इट कंप्राइजेस, यानी कि उस कंप्राइजेस में ही आपका क्या आ गया, कंसिस्ट ऑफ का मीनिंग आ गया। तो अब ये क्या है, द गवर्निंग बोर्ड, यानी कि ये तो हो गया आपका सब्जेक्ट, फिर कंप्राइजेस हो गया, कंप्राइजेस क्या हो जाएगा आपका वर्ब हो जाएगी। तो मुझे इसके बाद में ऑफ का यूज़ करने की ज़रूरत है क्या, बोलो नहीं है बिल्कुल भी, तो मैं इस ऑफ को हटा देता हूँ, ये आपका क्या हो जाएगा, सुपर प्लस बन जाएगा। क्लियर है, एग्जैगरेशन हो गया। इसके बाद में क्या सेवरल डिस्टिंग्विश्ड पर्सनालिटीज़, ये अपना क्या हो जाएगा यहाँ पर ऑब्जेक्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारा जो यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन है उसमें एरर निकल के आ जाएगी। क्लियर है, बात समझ में आ गई ना। अच्छा अभी ऑप्शंस ना इस तरीके से हैं कि ये वाला आपका पूरा फर्स्ट वाला है, ये वाला आपका पूरा सेकंड वाला है, ये वाला थर्ड वाला है। तो इस चीज़ में आप जो है थोड़ा दिक्कत में बता जाना, नहीं तो सोच लो कि सर इसमें ये तो आपका पहले लिखा हुआ है, सेकंड वाले ऑप्शन में एरर कैसे होगी, ठीक है ना। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 304 देखते हैं। तो ये रहा आपके सामने 304, फटाफट से बताओ इसमें क्या होगा एरर, ठीक है ना। एक बार खुद से अपना कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप एक बार खुद से भी ट्राई किया करो, फिर मुझे बताओ कि आया कि नहीं आया, क्या आपकी उसमें आ, सोच बन रही है, ठीक है ना। चलो अब क्या है अपने पास में, the my uncle does not spend so much money on that house unless he thinks of moving in soon. यानी मेरे जो अंकल है ना वो उस हाउस में इतना, इसमें देखो अब सेंस क्या बन रहा है, यहाँ पर आपका आ गया अनलेस, यानी कि पहले क्या करेंगे अंकल जो है वो सोचेंगे उस हाउस में जब मूविंग इन होने के बारे में, तब वो उस हाउस को खरीदेंगे, ठीक है ना। अब अगर मैं यहाँ पर आपसे बात करूँ, लेट्स से ये है आपका प्रेजेंट की टाइमलाइन, ठीक है ना, ये है प्रेजेंट की टाइमलाइन। अब जो भी काम आपका प्रेजेंट के आगे होगा वो क्या होगा, मेरा फ्यूचर का ही तो काम होगा, होगा कि नहीं होगा। मतलब कि आपका प्रेजेंट के आगे जो भी काम हो रहा होता है ना वो मेरा फ्यूचर यानी सिंपल फ्यूचर में होता है। किसमें होता है, सिंपल फ्यूचर में होता है। क्लियर है, बात समझ पा रहे हैं। तो अब पहले आप जरा इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करो। My uncle does not spend so much money on that house, मतलब एक यहाँ पर जो सेंस आया वो ये ये आया है कि मेरे जो अंकल हैं ना वो उस घर पर इतना पैसा तो खर्च नहीं करेंगे unless he thinks of moving in soon, यानी कि जब पहले क्या होगा कि अंकल थिंक करेंगे उसमें मूविंग इन होने के लिए। तो अंकल जब थिंक कर रहे हैं तो उनका जो टेंस है वो किस में बन रहा है, प्रेजेंट में बन रहा है, ठीक है ना। तो अंकल ने जब मूविंग इन होने के बारे में सोच लिया, पहले प्रेजेंट में सोच लिया, तो उसके बाद में जब मूव इन करेंगे यानी खरीदेंगे घर को, तो वो वाला टेंस मेरा किस में होना चाहिए, आगे की बात है, तो फ्यूचर में होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए।
तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, माई अंकल विल नॉट आएगा कि डज नॉट आएगा, क्या आएगा यहाँ पर आपका विल नॉट आ जाएगा, ठीक है ना। क्लियर है, बात समझ पा रहे हैं? इसलिए मैं आपसे बोलता हूँ टाइमलाइन के हिसाब से ना आपकी बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। हमेशा आप सेंटेंस की मीनिंग समझने की कोशिश करो, वो कहना क्या चाहता है। आपका सेंटेंस यहाँ पर चीख चीख के चिल्ला रहा है कि भाई मुझे जो है मेरे अंकल वो फ्यूचर में घर खरीदेंगे, यानी कि जब वो पहले सोचेंगे फिर घर खरीदेंगे। क्लियर है ना, बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर हमने विल नॉट का यूज़ कर लिया, क्लियर हुआ। अगले सेंटेंस पर आ जाते हैं, एरर अपनी किस में हो जाएगी, ऑप्शन नंबर वन में यहाँ पर एरर हो जाएगी, ठीक है ना। चलो अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं फटाफट से, क्वेश्चन नंबर 305 देखते हैं। अब बताओ जरा, ये मैंने आपको फर्स्ट वाले क्वेश्चन में ही इस तरीके का आपका जो डाउट है वो क्लियर कर दिया है, फटाफट से बता दो अब क्या एरर हो जाएगी इसमें। हाँ भाई, तो अब अपने पास यहाँ पर गिवन क्या है, neither my sister nor my brothers are interested in moving to another house, यानी कि ना तो मेरी बहन ना ही मेरे भाई। अब देखो मैंने आपको क्या समझाया था, यहाँ पर आपकी जो वर्ब आती है, ये जो आपकी हेल्पिंग वर्ब आएगी या फिर जो भी आपकी मेन वर्ब आएगी वो किसके हिसाब से आएगी, जो भी इसके पास में होगा। अब इसके पास में जो है आपका वो माई ब्रदर्स है, यानी आपके इसके पास वाला नाउन कौन सा है, माई ब्रदर्स है, ये इसके अकॉर्डिंग आनी चाहिए आपकी। ये प्लूरल यहाँ पर अपना जो है नाउन लिखा हुआ है तो यहाँ पर आपकी प्लूरल वर्ब आनी चाहिए, प्लूरल लगी हुई है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। तो अब इसके आगे देखा मैंने इंटरेस्टेड है, इंटरेस्टेड अपनी यहाँ पर क्या हो जाएगी, मेन वर्ब हो जाएगी। फिर क्या है, in moving to another house, in क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर, इन प्रपोजिशन हो जाएगा, ठीक है ना। और मूविंग क्या हो जाएगा, इस प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, यानी ये क्या होगा, जेरंड होगा, और ये इसका पीओ बन जाएगा। क्लियर है। फिर आपका टू क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा आपका यहाँ पर अगेन प्रपोजिशन, और इसमें जो हाउस है ये हाउस इस प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, पीओ बन जाएगा, और ये जो अनदर है, अनदर क्या होगा, इसका एडजेक्टिव बन जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ रही है क्या? तो अपने सेंटेंस में मुझे कोई भी एरर नहीं दिख रही है, यानी कि सारी की सारी चीज़ें क्या आपने बिल्कुल करेक्टली लिखी हुई हैं, सारी की सारी बिल्कुल करेक्टली प्लेस्ड हैं, तो अपना एरर यहाँ पर किस में होगी, नो एरर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर फोर जो है बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्लियर है, बात समझ में आई क्या? चलो अगले क्वेश्चन पर आऊँ मैं फटाफट से, इसको आप नोट डाउन कर लेना अगर नोट डाउन करना हो, नहीं तो पहला वाला जो मैंने आपको चीज़ें बताई थी उसी को आपको नोट डाउन कर लेना है, ठीक है ना। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 306 देखते हैं आपके सामने। कहाँ गया क्वेश्चन भाई, वेट अ सेकेंड। तो अब सेशन को यहीं पर हम लोग एंड कर देते हैं, ठीक है ना, क्योंकि लगता है कि आगे की पीडीएफ अभी बनी नहीं है। आपको कल के सेशन में हम थ्री क्वेश्चन नंबर 306 से डिस्कस करना शुरू करेंगे। एंड आई होप कि आपको यहाँ तक जितने भी क्वेश्चन नंबर मैंने करवाए हैं 305 क्वेश्चन तक सारी की सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी। एंड अगर आपको कोई भी डाउट होता है ना तो आपको कमेंट सेक्शन में अपना डाउट ज़रूर पूछ लेना है, ठीक है ना। क्या करना है, कमेंट सेक्शन में अपना डाउट ज़रूर ज़रूर पूछ लेना है। अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है कि डाउट को अपने मन में मत रखना और सारी की सारी चीज़ों को आप लॉजिक से समझने की कोशिश करो। एंड आई होप कि मैं जो आपको लेक्चर्स दे रहा हूँ उससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प भी हो रही होगी। अगर हेल्प होती है तो आप सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, शेयर करो, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, और अगर बेल आइकन नहीं दबाया तो बेल आइकन भी दबा देना, सो दैट मेरी जब भी डेली क्लास आती है तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें कर दिया करो खुद से, ठीक है ना। बार बार कहने में अच्छा भी नहीं लगता और आप कर दिया करो, ठीक है ना। अब क्या ही मैं बार बार यही ले यही लेके बैठ जाऊँगा तो, तो मैंने आपको फिर पढ़ा दिया, लॉजिकली एक्सप्लेनेशन भी दे दिया और फिर मैंने पार्सिंग भी करा दी, है ना। तो कर दिया करो ये सारी चीज़ें। तो सेशन को यहीं पर एंड करूँगा। Thank you so much, God bless you all, take care, bye bye.